नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Cricket Angle पे। मैं हूं आपका दोस्त शुभम मिश्रा। तो इस समय Ravindra Jadeja और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच अनबन की खबरें या फिर कह सकते हैं दूरियों की खबरें काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो चुकी हैं, क्योंकि कई सारी मीडिया रिपोर्ट्स ये भी दावा कर रही हैं कि Ravindra Jadeja ने पूरी तरीके से मन बना लिया है चेन्नई सुपर किंग्स को छोड़ने का। ऐसे में सभी के मन में यह सवाल है कि अगर Ravindra Jadeja चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को छोड़ देते हैं तो फिर वो कौन सी टीम को ज्वाइन करेंगे I P L दो हज़ार तेईस के लिए। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन टीमों की जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टेड है Ravindra Jadeja को अपने स्क्वाड में शामिल करने के लिए I P L दो हज़ार तेईस में। तो दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव ये वीडियो होने वाली है आप सभी I P L दो हज़ार तेईस के फैंस के लिए। वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहिएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दे, ताकि आपको क्रिकेट और I P L से जुड़ी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और अपडेट्स लगातार मिलती रहे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि Ravindra Jadeja दो हज़ार बारह से चेन्नई सुपर किंग्स फ्रेंचाइजी का हिस्सा है, यानी कि पिछले दस सालों से वो सी एस के की टीम का पार्ट है। इसके अलावा I P L दो हज़ार बाईस में चेन्नई सुपर किंग्स के मैनेजमेंट ने इनको सोलह करोड़ रुपीस में रिटेन भी किया था, जबकि I P L दो हज़ार बाईस के लिए कप्तान भी बनाया था। लेकिन चेन्नई सुपर किंग्स का परफॉर्मेंस शुरुआती आठ मैचेस में काफी ज्यादा खराब रहा था, जहां पर सी एस के की टीम छह मैचेस हार गई थी और इस खराब परफॉर्मेंस की वजह से Ravindra Jadeja ने कप्तानी से इस्तीफा दे दिया था और एम एस धोनी दोबारा से सी एस के के कप्तान बनाए गए थे। इसके बाद दोस्तों Ravindra Jadeja बाकी मैचेस में इंजरी की वजह से रूल आउट हो गए थे और इसके बाद से ही सी एस के का टीम मैनेजमेंट और Ravindra Jadeja के बीच अनबन की खबरें लगातार आग पकड़ रही हैं। और इसके बाद दोस्तों Ravindra Jadeja ने I P L दो हज़ार इक्कीस और I P L दो हज़ार बाईस की अपने सभी Instagram की पोस्ट को भी डिलीट कर दिया है। उसके बाद से ये लगातार रिपोर्ट्स आ रही हैं कि दोनों के बीच में कुछ भी ठीक नहीं है। दोस्तों हम बात कर लेते हैं उन टीमों की जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हैं Ravindra Jadeja को अपने स्क्वाड में शामिल करने के लिए। तो रिपोर्ट्स ने यह क्लेम किया है कि I P L की टॉप टू टीमें लगातार बातचीत कर रही हैं Ravindra Jadeja से। हालांकि नाम तो रिवील नहीं किया गया है, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों जो पहली टीम हो सकती है वो है मुंबई इंडियंस, क्योंकि दोस्तों मुंबई इंडियंस को एक ऐसे लेफ्ट आर्म स्पिनर की जरूरत है जो कि लोअर डाउन the order आकर बल्लेबाजी भी कर सकता हो, जबकि एक बेहतरीन वर्ल्ड क्लास स्पिनर हो। तो मुझे लगता है कि Ravindra Jadeja से अच्छा विकल्प मुंबई इंडियंस के लिए नहीं हो सकता है, क्योंकि रोहित शर्मा को एक ऐसे लेफ्ट आर्म स्पिनर की जरूरत है कृणाल पांड्या के जाने के बाद, जो कि आपको बल्ले के साथ भी योगदान दे और साथ ही साथ बेहतरीन लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाजी भी करे। तो यहां पर यह जो कमी है वो Ravindra Jadeja बहुत अच्छी तरीके से पूरी कर सकते हैं, इनफैक्ट कृणाल पांड्या से अच्छी तरीके से पूरी कर सकते हैं। तो ये एक विकल्प मुझे लगता है कि मुंबई इंडियंस के पास है और मुंबई इंडियंस जरूर Ravindra Jadeja को टारगेट करने वाली है। हालांकि दोस्तों ये भी रिपोर्ट्स निकल कर आ रही हैं कि मिड नवंबर में ट्रेड विंडो स्टार्ट हो जाएगी, तो हो सकता है कि ट्रेड विंडो में ही आपको Ravindra Jadeja एम आई की तरफ से टारगेट होते हुए नजर आए।
इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं दूसरी टीम की, तो दोस्तों वो हो सकती है राजस्थान रॉयल्स, क्योंकि राजस्थान रॉयल्स की टीम को भी डेस्परेटली एक ऑलराउंडर चाहिए और अगर राजस्थान रॉयल्स की टीम में युजवेंद्र चहल, रविचंद्रन अश्विन और Ravindra Jadeja का बॉलिंग कॉम्बिनेशन बन जाता है तो दोस्तों ये सबसे ज्यादा लीथल स्पिन बॉलिंग कॉम्बिनेशन होगा आईपीएल दो हज़ार तेईस में। इसके अलावा दोस्तों राजस्थान रॉयल्स की टीम को एक ऐसा ऑलराउंडर चाहिए जो कि लोअर डाउन the order आकर बेहतरीन बल्लेबाजी कर सके, क्योंकि ये इनके लिए कमजोर पक्ष रहा था आईपीएल दो हज़ार बाईस में, यानी कि जो वो स्लॉट है बल्लेबाजी और गेंदबाजी को अलग करने वाला, वहां पर दोस्तों काफी ज्यादा कमी नजर आई थी और Ravindra Jadeja इसकी भरपाई कर सकते हैं क्योंकि वो लोअर डाउन the order आकर बेहतरीन बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, जबकि आपको वो चार ओवर बेहतरीन लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाजी करके भी दे सकते हैं। तो ऐसे में मुझे लगता है कि आरआर की टीम को सबसे ज्यादा जरूरत है Ravindra Jadeja की और यहां पर वो जरूर टारगेट होते हुए नजर आ सकते हैं। अगर उनसे बात बन जाती है ट्रेड विंडो में तो फिर Ravindra Jadeja आरआर की टीम में भी ट्रेड हो सकते हैं। बात दोस्तों अगर हम बात कर ले तीसरी टीम की, तो तीसरी टीम पिक करना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि अगर मैं बाकी टीमों पर नजर डालता हूं तो मुझे ऐसी कोई टीम नहीं नजर आती जिसको बहुत ज्यादा जरूरत है स्पिनिंग ऑलराउंडर की। हालांकि के के आर एक ऐसी टीम हो सकती है जो कि Ravindra Jadeja को टारगेट करे, क्योंकि के के आर के पास विदेशी ऑलराउंडर्स तो काफी ज्यादा मौजूद हैं, जैसे कि Sunil Narine, Pat Cummins, Andre Russell, लेकिन कोई क्वालिटी इंडियन ऑलराउंडर नहीं है। तो ऐसे में अगर Ravindra Jadeja उनके स्क्वाड में शामिल हो जाते हैं तो उनका जो बॉलिंग अटैक है वो और भी ज्यादा मजबूत हो जाएगा, तो एक बेहतरीन विकल्प साबित हो सकते हैं। इसलिए मुझे लगता है कि शायद के के आर की टीम Ravindra Jadeja को टारगेट कर सकती है और बातचीत कर सकती है उनको टीम में शामिल करने के लिए। अगर ट्रेड विंडो में पॉसिबल होता है तो वहां पर भी वो इंटरेस्ट दिखा सकते हैं। इसके अलावा बात चल रही थी कि गुजरात टाइटंस की टीम भी उनको टारगेट कर सकती है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि गुजरात टाइटंस की टीम Ravindra Jadeja को टारगेट करेगी, क्योंकि उसके लिए उनको अपने स्क्वाड में से किसी कोर प्लेयर को रिलीज करना होगा और आप अभी अभी चैंपियन बने हो तो मुझे नहीं लगता कि कोर प्लेयर्स में ज्यादा किसी को रिलीज किया जाएगा, तो इसलिए मुझे के के आर के चांसेस ज्यादा नजर आ रहे हैं। तो मेरे हिसाब से मुंबई इंडियंस, राजस्थान रॉयल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स ही तीन टीमें हैं जो कि Ravindra Jadeja को टारगेट कर सकती हैं आईपीएल दो हज़ार तेईस में। आपको दोस्तों क्या लगता है कौन सी वो टीमें होंगी जो कि Ravindra Jadeja को टारगेट करेंगी और किन टीमों को टारगेट करना चाहिए, ये सारी बातें आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वहीं पर क्रिकेट मैचेस की फैंटेसी प्लेइंग इलेवन, इसके अलावा क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी न्यूज से सबसे पहले अपडेटेड रहने के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे किसी नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then take care, stay safe and good bye.